प्यारे बच्चों, neet 2024 को लेकर एक ऑफिशियल अपडेट मैं आप सभी से शेयर कर दूं। इस अपडेट को देखने के बाद आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा कि अपकमिंग रिजल्ट के बाद क्या होने वाला है। जी हाँ, आप सभी के सामने इंडियन एक्सप्रेस का एक जो है आर्टिकल है जिसमें बताया गया है कि NTA reports over 96% attendance, more girls than boys appear. यानी कि इस बार 96% बच्चे एग्ज़ाम में अपेयर हुए और इस बार गर्ल्स जो है वो बॉयज़ से ज़्यादा हैं। तो कहीं ना कहीं अगर गर्ल्स ज़्यादा हैं तो गर्ल्स की Cut-off पे भी इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। हम कह सकते हैं कि इस बार जो गर्ल्स की Cut-off होगी वो बॉयज़ की Cut-off से ज़्यादा जाएगी, या यूँ कहें जो बच्चे जनरल कैटेगरी से हैं तो उनके Cut-off पे भी इसका काफ़ी इम्पैक्ट पड़ने वाला है। ठीक है, इस आर्टिकल में सारी डिटेल्स दे दिए गए हैं जिसमें कि आप ये भी देख पाएंगे कि स्टेट वाइज क्या डिटेल है और ये भी बताया गया है कि आपकी जो आंसर की है तो इस महीने के एंड में जो है आ जाएगी। इस बार टोटल जो कैंडिडेट हैं मेल कैंडिडेट वो nine lakhs ninety six thousand three hundred ninety three हैं और गर्ल्स की बात करें तो thirteen lakhs thirty one thousand three hundred twenty one है। यानी कि लगभग आप देख रहे हैं 3 लाख से अधिक बच्चों का डिफरेंस आ रहा है बॉयज़ और गर्ल्स में। आगे जब स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर स्टेट वाइज मेल और फीमेल जो है बच्चों की लिस्ट प्रोवाइड कर दी गई है। साथ ही साथ ट्रांसजेंडर्स कितने हैं वह भी इस आर्टिकल में एक्सप्लेन किया गया है। तो according to this report NTA ने क्लियर किया है कि इस बार काफ़ी बच्चे एग्जाम में अपेयर हुए, लगभग 96%, और गर्ल्स जो है उनकी क्वांटिटी ज़्यादा थी बॉयज़ के अकॉर्डिंग। ठीक है, आगे अब और करते हैं तो यूपी और जो अदर स्टेट हैं उनका भी डिटेल यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि आप यहाँ देखेंगे तो महाराष्ट्र में क्या रेशियो है और उसके अलावा उत्तर प्रदेश में आप देख रहे हैं सबसे ज़्यादा बच्चों ने इस बार एग्ज़ाम को दिया था, जिसमें male candidate sixteen one lakh sixty six seven one lakh sixty seven thousand six hundred ninety थे। वहीं पर female candidate one lakh sixty four thousand seven hundred seventy nine थे और ट्रांसजेंडर एक स्टूडेंट इस बार एग्ज़ाम में अपेयर हुआ है। अब जो बच्चा ट्रांसजेंडर था उसको तो MBBS मिलने की पॉसिबिलिटी सीधी सी है, लेकिन यहाँ पर गर्ल्स और बॉयज़ क्योंकि टोटल 3 लाख से अधिक बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, एग्ज़ाम में अपेयर हुए हैं और सीटें लिमिटेड हैं, तो यूपी में Cut-off इस बार ज़्यादा जा सकती है, यह भी इस आर्टिकल के बेस पे हम कह सकते हैं। ठीक है, आप सभी इसको देख लीजिए। इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you so much.